नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का HimGuru Knowledge Point YouTube channel पर। दोस्तों, हिमाचल प्रदेश में शिक्षकों के 4240 पदों को भरने पर बड़ी अपडेट लेकर आया हूं, तो वीडियो को एंड तक देखना और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके सब्सक्राइब भी जरूर कर दें। दोस्तों, हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट ने सरकार को आदेश दिया है कि हिमाचल प्रदेश के स्कूलों में जितने भी खाली पद है उसे भरा जाए और इसके लिए दोस्तों यहाँ पे शेड्यूल तय किया गया है। आगे की वीडियो में यहाँ पर शेड्यूल भी आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर जो है क्या कुछ शेड्यूल रहेगा, यहाँ पर जो है शेड्यूल के मुताबिक जो है कोर्ट ने कहा है सरकार को कि वर्ष के पहले विज्ञापन के तौर पर जो है 28 फरवरी तक तक जो है यहाँ पर पहला विज्ञापन जारी किया जाए खाली पदों के लिए, ठीक है, और इसकी जो प्रक्रिया है वो जून तक जो है पूरी की जाए। जी हाँ दोस्तों, जून तक इसकी प्रक्रिया पूरी की जाए। उन्होंने कोर्ट ने सरकार को कहा कि 28 फरवरी तक जो है वो मांग को जो है आयोग के पास भेजा भेजा जाए और उसके बाद जो है जून तक इस भर्ती प्रक्रिया को पूरा किया जाए और वर्ष में ही दूसरे विज्ञापन के तौर पर जो है जून के एंड तक जो है यहाँ पर दूसरा विज्ञापन जारी किया जाए, अगस्त में इसकी परीक्षा करवाई जाए और साथ में दोस्तों यहाँ पर जो है वो अक्टूबर तक जो है पूरी तरह से चयन प्रक्रिया को यहाँ पे पूरा किया जाए। तो ये सब कुछ यहाँ पे कोर्ट ने जो है सरकार को आदेश दिया, हिमाचल प्रदेश सरकार को। तो इसी तरह से जो है हिमाचल प्रदेश सरकार ने कहा है कोर्ट को कि जल्द ही हिमाचल प्रदेश सरकार में JBT के उन्नीस सौ पदों को, करीब उन्नीस सौ पदों को, इसके साथ ही अगर मैं बात करूँ भाषा अध्यापक के सात सौ पदों को और शास्त्री के पंद्रह सौ पदों को जो है वो भरा जाएगा। इसके साथ कोर्ट कोर्ट को जो है सरकार ने एक तर्क ये भी दिया है कि जहां पर सौ से कम बच्चे हैं वहां पर जो है अभी जो है भाषा अध्यापकों और जो शारीरिक शिक्षक हैं उनकी जो है अभी भर्ती नहीं की जा रही है। तो दोस्तों जल्द ही यहाँ पर जो है चार हज़ार दो सौ चालीस पदों को सरकार द्वारा भरा जाएगा। मैंने आपको पहले बता दिया कि फरवरी अट्ठाईस फरवरी से पहले इसके लिए विज्ञापन जारी हो जाएगा, ऐसा जो है आदेश दिया गया है सरकार को। तो अब आप इंतज़ार करिए, जल्द ही इसके लिए जो है आदेश जारी हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों यहां पर आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और साथ में वीडियो को लाइक और शेयर भी करिए। धन्यवाद।